राजनीति का अपराधीकरण। आप लोगों ने पुराने समय की मूवियां देखी होगी, पुरानी मूवियां देखी होंगी, फिल्में, और उसमें आप लोग देखते होंगे कि उस समय एक नेताजी हुआ करते थे और उनके पीछे बहुत सारे गुंडे हुआ करते थे और उन गुंडों का काम था चुनाव जितवाना नेताजी को, पोलिंग बूथ कैप्चरिंग करना, लोगों को डराना धमकाना। और आगे चलकर आप देखिए इन गुंडों के दिमाग में, इन अपराधियों के दिमाग में ये आने लगा कि अगर हम किसी को चुनाव जिता सकते हैं तो हम चुनाव खुद क्यों नहीं जीत सकते हैं। और आगे चलकर ये अपराधी भी राजनीति में भाग लेने लगे। उसी को आप लोग राजनीति का अपराधीकरण कहते हैं। एडीआर की रिपोर्ट आती रहती है और वो चेतावनी भी देती रहती है। एडीआर यानी कि आप देखिए एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स की बात कर रहा हूं। इसकी स्थापना 1999 में हुई थी, गैर सरकारी संगठन है। ये राजनीति और चुनावी वकालत के माध्यम से भारत में लोकतांत्रिक सुधार लाने की कोशिश करता है। तो इसके द्वारा अभी हाल ही में एक रिपोर्ट और लाई गई है और हाल ही में लोकतांत्रिक सुधार संघ एडीआर ने खुलासा किया है कि 2023 के विधानसभा चुनाव से पहले कर्नाटक के सभी प्रमुख राजनीतिक दलों में आपराधिक मामले वाले उम्मीदवारों की संख्या में वृद्धि हुई है, जो राजनीति के अपराधीकरण के मुद्दे को उजागर करता है। कम नहीं हुई है, वृद्धि हुई है, बढ़ोतरी हुई है। और उत्तर भारतीय राज्यों में आ जाइए, उत्तर प्रदेश में आ जाइए, यहां भी आप लोगों को लगभग देखने को मिलेगा। बिहार में चले जाइए। एडीआर ने चुनाव लड़ने के संबंध में गंभीर अपराधों के दोषी उम्मीदवारों की स्थायी अयोग्यता की सिफारिश की है और हालांकि ऐसी अयोग्यताओं को अभी तक लागू नहीं किया गया है। अब सिफारिश की है, अब माने सिफारिश या ना मानी जाए वो अलग बात रहती है। और इन पर आप देखिए कि कोई नॉर्मल आरोप नहीं है। ये आप देखिए अपराधियों में आप देखेंगे कि बलात्कारी, हत्यारे, डकैत, बड़े बड़े भ्रष्टाचारी ये शामिल रहते हैं। और वैसे भी हमें लगता है कि हमारे देश की परंपरा बन चुकी है कि आप देखेंगे जिस पर जितने केस भारी होंगे उसकी उसके जीतने की संभावनाएं उतनी बढ़ जाती हैं। राजनीति के अगर अपराधीकरण की बात करें तो राजनीति के अपराधीकरण को उस स्थिति के रूप में परिभाषित किया जाता है जब अपराधी सरकार में बनने बने रहने के लिए राजनीति में भाग लेता है। और आप देखेंगे कि यानी चुनाव लड़ते हैं और संसद और राज्य विधानसभाओं में हेतु चुने भी जाते हैं। आपके आसपास भी देखने को मिलते होंगे आपको। यह बढ़ता हुआ खतरा समाज हेतु एक बड़ी समस्या बन बन गया है जो लोकतंत्र के बुनियादी सिद्धांतों को प्रभावित कर रहा है, जैसे चुनाव में निष्पक्षता, कानून का पालन, जवाबदेह होना।
और वर्तमान स्थिति की अगर हम लोग बात करें तो आप देखिए एडीआर के आंकड़ों के अनुसार भारत में संसद हेतु चुने गए आपराधिक आरोप, आरोपों वाले उम्मीदवारों की संख्या 2004 से बढ़ती जा रही है। 2004 में आप देखिए 24 परसेंट सांसदों पर आपराधिक मामले लंबित थे। वहीं अगर हम लोग 2019 में देखें तो ये आप देख रहे हैं कि 43 परसेंट पहुँच चुका है। 2014 में 24 परसेंट था, आप देखेंगे आप लोग कि 2019 में 43 परसेंट आपराधिक मामले वाले सांसद देखने को मिलेंगे। फरवरी 2023 में दायर की गई एक याचिका द्वारा दावा किया गया था कि वर्ष 2009 से घोषित आपराधिक मामलों वाले सांसदों की संख्या में 44 परसेंट की वृद्धि हुई है और वर्ष 2019 के लोकसभा चुनाव में एक सौ उनसठ सांसदों ने अपने ऊपर गंभीर आपराधिक मामलों की घोषणा की थी और जिनमें आप देखिए बलात्कार, हत्या, हत्या का प्रयास, अपहरण, महिलाओं के खिलाफ अपराध शामिल हैं। यानी कि ये सांसद खुद अपने बारे में बता रहे हैं कि हमने बलात्कारी हैं, हम हत्यारे हैं, हमने हत्या का प्रयास किया, अपहरण किया है, महिलाओं के खिलाफ अपराध में शामिल रहे हैं। क्योंकि आप देखते हैं कि एक आप लोगों को हलफनामा भरना पड़ता है ना चुनाव लड़ने के समय, लड़ते समय अपना ब्यौरा देना होता है, अपनी जानकारी देनी होती है, तो उसी में बताया जा रहा है। राजनीति के अपराधीकरण का कारण क्या है? तो सबसे पहला तो वोट bank. उम्मीदवार और राजनीतिक दल अक्सर वोट खरीदने और अन्य गैर कानूनी प्रथाओं तथा ऐसे लोगों का सहारा लेते हैं जिन्हें आमतौर पर गुंडा, मवाली कहा जाता है, माफिया कहा जाता है। राजनेताओं और उनके निर्वाचन क्षेत्रों के बीच घनिष्ठ संबंध एक ऐसा वातावरण तैयार करता है जो व्यक्तिगत लाभ के लिए सत्ता और संसाधनों के दुरुपयोग को प्रोत्साहित करता है और भ्रष्टाचार और आपराधिक गतिविधियों को जन्म देता है। राजनीतिक अपराध की इस संस्कृति को अक्सर इन संबंधों के कारण बल मिलता है। अब आप लोग अपने क्षेत्र में चले जाइए, आप बड़े ईमानदार हैं, आप चुनाव लड़ेंगे, हार जाएँगे चुनाव। कोई माफिया होगा, कोई दादा होगा, वो चुनाव जीत जाएगा। एक है आप देखेंगे इसमें कारण है भ्रष्टाचार। चुनाव लड़ने वाले अधिकांश उम्मीदवारों को धन, नीति, निधि और दान की आवश्यकता होती है, पैसे की जरूरत होती है। और यह ध्यान रखें, रखना उचित है कि भ्रष्टाचार सीधे तौर पर कानून की अवमानना को जन्म देता है। कानून की अवमानना और राजनीति के अपराधीकरण के बीच सीधा संबंध है। जब कानून की अवमानना राजनीति के अपराधीकरण के साथ जुड़ जाती है तो आप देखेंगे भ्रष्टाचार को जन्म देती है। एक आप देखें निहित स्वार्थ। लोग आमतौर पर समुदाय हितों के एक संकीर्ण पूर्वाग्रही दृष्टिकोण के तहत मतदान करते हैं और राजनेताओं की आपराधिक पृष्ठभूमि की अनदेखी करते हैं, कर देते हैं। और इससे एक ऐसी स्थिति पैदा हो सकती है जिसमें आप देखिए आपराधिक पृष्ठभूमि वाले राजनेताओं को केवल इसलिए चुना जाता है क्योंकि वे अपने कार्यों हेतु जवाबदेह होने के बजाय किसी विशेष समुदाय के हितों के साथ संरक्षित होते हैं।
एक बाहुबल आप देखेंगे, राजनेता चुनाव के दौरान भ्रष्टाचार और बाहुबल को खत्म करने के वादे करते हैं, परंतु शायद ही पूरा कभी पूरा करते हैं। और हर पार्टी में आप देखिए चोर चोर मौसेरे भाई जैसा हाल है। कौन पार्टी आप देखें कानून बनाने के पक्ष में होगी कि जिस पर गंभीर अपराध हैं वो चुनाव नहीं लड़ सकता है। अगर इस तरह का मामला आप देखते हैं कि लोकसभा या विधानसभा में आता भी है तो सभी पार्टियाँ मिलकर इसका विरोध भी करती हैं। फर्स्ट पास्ट द पोस्ट प्रणाली सबसे अधिक मत पाने वाले उम्मीदवार का पक्ष लेती हैं। बाहुबल का उपयोग करने के लिए पीछे विचारधारा यह है कि भय और हिंसा दलों को जीतने में मदद कर सकती है, यद्यपि वे विश्वास हासिल नहीं कर सकते हैं। हमारे देश में आप देखते हैं कि जो विधानसभाओं के चुनाव होते हैं, जो आप देखते हैं कि लोकसभा के चुनाव होते हैं, उसमें जिस उम्मीदवार को सबसे ज्यादा वोट मिलते हैं वही चुनाव जीत जाता है। पीपी एफपीटीपी प्रणाली को साधारण बहुमत प्रणाली के रूप में जाना जाता है। इस मतदान पद्धति में किसी निर्वाचन क्षेत्र में सबसे अधिक मत प्राप्त करने वाले उम्मीदवार को विजेता घोषित किया जाता है। अब चाहे आप देखिए दस उम्मीदवार खड़े हुए, सौ वोट हैं, और अगर आप देखिए किसी को पंद्रह वोट भी मिल गए, सबसे ज्यादा वोट मिल गए, बाकी वोट सब में बट गए, तो वही चुनाव जीत जाएगा। यानी कि सौ में से पंद्रह लोग चुन रहे हैं उसे, तब भी वो विधायक या सांसद बन जा रहा है। ठीक है, या राजनीतिक दलों और अपराधियों के बीच एक गंभीर गठजोड़ भी बनाता है। और धनबल, काला धन और माफिया द्वारा दिया जाने वाला फंड राजनीति के अपराधीकरण में महत्वपूर्ण योगदान देते हैं। और धन के इन अवैध स्रोतों का उपयोग वोट खरीदने, चुनाव जीतने के लिए किया जाता है, जिससे राजनीति के अपराधीकरण में वृद्धि होती है। अकुशल शासन, देश का अकुशल शासन की भी राजनीति के अपराधीकरण को बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। चुनाव की प्रक्रिया को नियंत्रित करते करने हेतु उचित कानूनों और नियमों का अभाव होता है। केवल आदर्श आचार संहिता है जिसे कानून द्वारा लागू नहीं किया जाता है। राजनीति के अपराधीकरण के निहितार्थ देखें तो स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव के सिद्धांत के खिलाफ है। यह एक उपयुक्त उम्मीदवार का चुनाव करने हेतु मतदाताओं की पसंद को सीमित करता है। यह स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव के लोकाचार के खिलाफ है, जो लोकतंत्र का आधार है। इसमें आप देखिए सुशासन को प्रभावित करता है। प्रमुख समस्या है कि कानून तोड़ने वाले कानून निर्माता बन जाते हैं। यह सुशासन प्रदान करने में लोकतांत्रिक प्रक्रिया की प्रभावशीलता को प्रभावित करता है। लोकतांत्रिक व्यवस्था में ये अस्वास्थ्यकर प्रवृत्तियाँ भारत की सरकारी संस्थाओं की प्रकृति और उसके उसके चुने हुए प्रतिनिधियों की गुणवत्ता की खराब छवि को दर्शाता है। अब आप लोग ही देख लीजिए, इनमें से बलात्कारियों को चुनिए और कहिए कि आप देखेंगे कि एक कानून लाने की बात करिए कि हम ऐसा कानून ला रहे हैं कि जिसमें आप देखें कि जो सांसद होगा, जो विधायक होगा, उसे फांसी पर चढ़ा दिया जाएगा। आपको लगता है कि ये ये जो बलात्कारी होंगे ये उसके पक्ष में होंगे? या किसी भी अपराध को उठा के देख लीजिए, ये उसके खिलाफ ही होंगे। तो कानून तोड़ने वाले ही कानून निर्माता बन रहे हैं, तो वो अपने हिसाब से कानून बनाएँगे।
लोक सेवकों की सत्यनिष्ठा को प्रभावित करना, काले धन के प्रचलन से राजनेताओं के लिए वोट खरीदने और अपने पदों को सुरक्षित करना आसान हो जाता है और जिससे ऐसी स्थिति पैदा हो जाती है जहाँ भ्रष्टा भ्रष्ट आचरण सामान्यतः राजनीतिक प्रणाली का हिस्सा बन जाते हैं। एक सामाजिक विमनस्य का कारण यह समाज में हिंसा की संस्कृति का परिचय भी देता है और युवाओं के अनुसरण के लिए एक अनुपयुक्त मिसाल कायम करता है और शासन प्रणाली के रूप में लोकतंत्र में लोगों के विश्वास को कम भी करता है। और आपराधिक छवि वाले उम्मीदवारों की अयोग्यता के विधायी पहलू क्या है? इस संबंध में भारतीय संविधान यह निर्दिष्ट नहीं करता है कि संसद या विधानसभा या किसी अन्य विधानमंडल के लिए चुनाव लड़ने से किसी व्यक्ति को किन आधारों पर अयोग्य ठहराया जा सकता है, ऐसा कोई नियम नहीं है। जनप्रतिनिधि अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन क्या कहता है? जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन में विधायिका का चुनाव लड़ने के लिए किसी व्यक्ति को आयोग घोषित करने के मानदंड का उल्लेख है। अधिनियम की धारा आठ क्या कहती है? अधिनियम की धारा आठ कुछ अपराधों के लिए दोषी ठहराए जाने वाले पर चुनाव लड़ने हेतु अयोग्यता प्रदान करती है, जिसके अनुसार दो वर्ष से अधिक सजा याफ्ता व्यक्ति कारावास की अवधि समाप्त होने के बाद छह माह तक चुनाव में खड़ा नहीं हो सकता है, अगर उसे सजा हो गई तब। हालाँकि कानून उन व्यक्तियों को चुनाव लड़ने से नहीं रोकता है जिनके खिलाफ आपराधिक मामले लंबित हैं। अगर आप देखिए उसका मामला सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट में चल रहा है, अदालतों में चल रहा है, तो वो चुनाव लड़ेगा, ठीक है। और अधिकतर मामले में क्या होता है कि किसी को अगर आप देखिए सजा हुई निचली अदालत से, वो ऊपरी अदालत में चला गया। और आप देखते हैं कि हमारे देश में न्यायपालिका, तो आप देखते हैं लंबे समय तक केस पेंडिंग में पड़े रहते हैं, वो चुनाव जीत जाता है, अपना कार्यकाल खत्म कर लेता है, उसके बाद आप देखते हैं फैसला आ जाता है। जिनके खिलाफ आपराधिक मामले लंबित हैं, इसलिए आपराधिक आपराधिक मामले वाले उम्मीदवारों की अयोग्यता इन मामलों इन मामलों में उनकी सजा पर निर्भर करता है। राजनीति के अपराधी के खिलाफ पहल भी, सिफारिशें भी की गई हैं। वर्ष उन्नीस सौ अगर तिरासी में देखें तो राजनीति के अपराधीकरण पर वोहरा समिति का गठन राजनीतिक आपराधिक गठजोड़ की सीमा की पहचान करने और राजनीति के अपराधीकरण से प्रभावी ढंग से निपटने के तरीकों की सिफारिश करने के उद्देश्य से किया गया था। इस समिति को याद रखिएगा। एक विधि आयोग द्वारा प्रस्तुत दो सौ चवालीसवीं रिपोर्ट 2014 में, इसमें कहा गया कि विधायिका में लोकतंत्र और धर्मनिरपेक्षता के लिए गंभीर परिणाम पैदा करने वाले आपराधिक राजनेताओं की प्रवृत्ति पर अंकुश लगाने की आवश्यकता पर विचार किया जाए। और विधि आयोग ने उन लोगों की अयोग्यता की सिफारिश की जिनके खिलाफ पांच वर्ष या उससे अधिक की सजा के साथ दंडनीय अपराध के लिए नामांकन की जांच की तारीख से कम से कम एक वर्ष पहले आरोप तय किए गए। या आप देखें 2017 में केंद्र सरकार ने सांसदों और विधायकों के खिलाफ आपराधिक मामलों के मुकदमे को तेजी से ट्रैक करने के लिए एक वर्ष के लिए बारह विशेष अदालतों स्थापित करने की योजना शुरू की थी। और शीर्ष अदालत ने तब से कई निर्देश जारी किए, जिसमें केंद्र ने इन मामलों में जांच में देरी के कारण की जांच के लिए एक निगरानी समिति द्वारा गठित करने को भी कहा है।
और सर्वोच्च न्यायालय राजनीति के अपराधीकरण के संबंध में संबंध में सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय कौन से हैं? अगर आप लोग प्रीलिम्स में देखिए या आप लोग आंसर लिख रहे हैं, निबंध लिख रहे हैं कहीं, तो इनका, इन निर्णयों का उपयोग कर सकते हो आप। एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स बनाम भारत संघ 2002 का मामला है। सर्वोच्च न्यायालय ने फैसला सुनाया कि चुनाव लड़ने वाले प्रत्येक उम्मीदवार को शैक्षणिक योग्यता के साथ उसने उसे अपने आपराधिक और वित्तीय रिकॉर्ड की घोषणा करनी होगी कि भाई हम इतने पढ़े लिखे हैं, हमारे ऊपर इतने आपराधिक मामले, हमारी वित्तीय स्थिति इतनी है, हमारे पास इतनी दौलत है। और सर्वोच्च न्यायालय की बात करते हैं तो सुप्रीम कोर्ट की बात हो रही है। अनुच्छेद 124 को आप लोग पढ़ते हैं ना, सुप्रीम कोर्ट की बात की गई है, संवैधानिक संस्था है। 28 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। और आप देखते हैं इसमें जो न्यायाधीश रहते हैं उनकी सेवानिवृत्ति की उम्र पैंसठ साल रखी गई है। अगला केस है रमेश दलाल बनाम भारत संघ 2005 का है। ये 2005 में सर्वोच्च न्यायालय ने निर्णय सुनाया कि दोषी ठहराए जाने पर मौजूदा सांसद या विधायक को चुनाव लड़ने से अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा और कानून की अदालत द्वारा दो साल या उससे अधिक के लिए कारावास की सजा सुनाई जाएगी। फिर आप देखेंगे एक केस और है, लीली थॉमस बनाम भारत संघ, ये 2013 का मामला है। सर्वोच्च न्यायालय ने घोषणा की कि संसद या राज्य विधानसभा का कोई भी सदस्य जो किसी अपराध के लिए दोषी ठहराया जाता है और दो साल या उससे अधिक की जेल की सजा काटता है, उसे पद धारण करने से अयोग्य घोषित किया जाएगा। मनोज नरूला बनाम भारत संघ 2014, दिल्ली उच्च न्यायालय ने कहा है कि एक व्यक्ति को केवल इसलिए चुनाव लड़ने से अयोग्य नहीं ठहराया जा सकता है क्योंकि उस पर आपराधिक आरोप लगाया गया है। और हालाँकि अदालत ने यह भी कहा कि राजनीतिक दलों को आपराधिक पृष्ठभूमि वाले उम्मीदवारों को मैदान में उतरने नहीं उतार, उतारना चाहिए, राजनीतिक दलों को। यानी कि बिल्ली से आप कह रहे हैं कि दूध की रखवाली करिए आप, ठीक है। एक पब्लिक पब्लिक इंटरेस्ट फाउंडेशन बनाम भारत संघ, ये 2019 का मामला है। सर्वोच्च न्यायालय ने राजनीतिक दलों को अपने उम्मीदवारों के आपराधिक रिकॉर्ड को अपनी वेबसाइट, सोशल मीडिया हैंडल, समाचार पत्रों पर प्रकाशित करने का आदेश दिया, जिससे आम जनता को मालूम तो चले कि आप जिसे चुन रहे हैं वो कितना अच्छा है। भारत ने भारतीय निर्वाचन आयोग को यह सुनिश्चित करने के लिए एक ढांचा तैयार करने का निर्देश भी दिया है ताकि उम्मीदवारों के आपराधिक रिकॉर्ड की जानकारी प्रभावी ढंग से प्रसारित की जा सके। और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की बात करें, भारतीय निर्वाचन आयोग की, तो ये भी आपका एक संवैधानिक संस्था है। लोकसभा, राज्य की जो विधानसभाएं होती हैं, जो सांसद के आपके चुनाव होते हैं संसद के, और जो आप देखिए राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के चुनाव होते हैं, इनकी देखभाल यही करता है। और आपके राज्यों में स्थानीय चुनाव होते हैं ना, उसके लिए हर राज्य में आप देखते हैं चुनाव आयोग होता है। जैसे उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश निर्वाचन आयोग, मध्य प्रदेश में मध्य प्रदेश निर्वाचन आयोग। अगर हम लोग भारतीय निर्वाचन आयोग की बात करें तो आर्टिकल 324 के तहत इसकी स्थापना की बात की गई है। 25 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। पहले मुख्य चुनाव आयुक्त सुकुमार सेन थे। कौन थे? सुकुमार सेन थे।
तो ये आप देखेंगे कि कहानी है राजनीति में अपराधीकरण की, अपराधी का राजनीतिकरण जिस तरह से हुआ है। चलिए, इतनी जानकारी काफ़ी है आप लोगों के लिए। अगर आपसे क्वेश्चंस पूछा जाएगा तो आसानी से आप लोग उसका जवाब देने की स्थिति में पहुंच गए होंगे। चलिए, आपका कोई सवाल हो मेरे लिए, सुझाव हो तो आप लोग बता सकते हैं।